हाय स्टूडेंट, मैं आफ्ताब आलम और अभी आप देख रहे हैं ए आर कॉन्सेप्ट लर्निंग। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे D.el.Ed जो सेकेंड ईयर है 2020 में जो सवाल पूछा गया है एस वन सब्जेक्ट जो है जिसका नाम है समकालीन भारतीय समाज में शिक्षा, education in contemporary Indian society. तो इसमें कौन सा सवाल पूछा गया उस पर हम डिस्कस करेंगे। तो इसमें जो टोटल सवाल है वो ग्यारह है और आपको तीन घंटे का टाइम दिया जाएगा और सत्तर नंबर के ये पेपर हैं आपके पहला। और इसमें ये बात दो खंड है, पहला का नाम है क और दूसरा का ख, यानी कि खंड सेक्शन ए और सेक्शन बी कह सकते हैं। पहला जो सेक्शन है उसमें आपको छः सवाल दिए जाएंगे, शॉर्ट आंसर क्वेश्चन होंगे और आपको सवाल का जवाब पचहत्तर से सौ शब्दों में देना है, वर्ड्स में देना है और इसके लिए प्रत्येक के लिए आपको पाँच अंक मिलेंगे। जबकि जो सेकंड खंड है दूसरा सेक्शन बी, इसमें कुल पाँच जो है लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन होगा। इसमें से आपको चार सवाल का जवाब देना है और सब जवाब जो है वो लगभग दो सौ से ढाई सौ वर्ड्स में देने हैं, जिसके लिए आपको दस अंक मिलेंगे। यानी सेक्शन ए से आपको थर्टी नंबर मिलेंगे और सेक्शन बी से आपको फोर्टी नंबर मिलेंगे। तो टोटल जो है आपके सेवेंटी मार्क्स के ये पेपर है। तो आइए हम बात करते हैं सेक्शन ए जो है इसका जो है पहला सवाल, इसमें सभी क्वेश्चन लिख रहा है कि कंपलसरी है, it is compulsory to answer every question. लेकिन आपको यहाँ पे दो सवाल, एक क्वेश्चन में आपके दो सवाल है तो किसी एक का ही देना है। तो आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल रहा है, ऐसा नहीं है कि सब सवाल का जवाब तो देना है, लेकिन एक सवाल में आपको और करके मिल रहा है, हर सवाल के साथ और करके होगा, तो दोनों में से किसी एक सवाल का आपको जवाब देना है। तो आइए हम पहला क्वेश्चन जो है ये दिया हुआ है, विद्यालय के कौन से प्रशासनिक घटक असमानता को प्रभावित करने वाले होते हैं। तो असमानता को जो प्रभावित करने वाले कारक हैं, which administrative components of the school affect inequality. तो आप अगर इस सवाल का जवाब देना चाहते हो तो ठीक है, नहीं तो फिर आप समावेशीकरण से आप क्या समझते समझाएं। What do you understand by inclusion explain. तो दोनों में से कोई एक सवाल का जवाब दे सकते हैं वन क्वेश्चन वन के लिए। उसी तरह से क्वेश्चन टू में भी आप दो में से एक का सवाल का जवाब दे सकते हैं। क्वेश्चन टू है, भारतीय शैक्षिक व्यवस्था पर वैश्वीकरण का क्या प्रभाव पड़ा है। What is the impact of globalisation on Indian education system, Indian educational systems. तो इसका जवाब आपको देना। दूसरा, या तो आप इससे समान विद्यालय प्रणाली के खूबियों को बताएं, यानी कि explain the merit of common school system. तीसरा सवाल है, शिक्षा के मौलिक अधिकारों के अनुपालन में किनकी भूमिका महत्वपूर्ण हो सकती है बताएं, यानी whose role can be important in compliances with the fundamental rights of education. या फिर आप भारतीय संविधान में शिक्षा, भारतीय संविधान में शिक्षा से संबंधित संवैधानिक प्रावधानों का उल्लेख करें। Mention the constitutional provision related to education in the constitutions of India.
क्वेश्चन नंबर फोर है, शैक्षिक नवाचार के महत्व पर प्रकाश डालें। Highlight the importance of educational innovation. या फिर आप सामुदायिक केंद्र के रूप में विद्यालय को कैसे विकसित किया जा सकता है, इसके बारे में भी लिख सकते हैं। How can the school can developed as a community centre, clarify. Question number five है, विद्यालय में छात्रों एवं शिक्षकों के लिए पाठ्यक्रम का होना क्यों आवश्यक है, चर्चा करें। यानी discuss why it is necessary for students and teachers in the school to have a syllabus. तो सिलेबस क्यों ज़रूरी है वो लिखना है, नहीं तो आप पाँचवें में ही इस सवाल का जवाब दे सकते हैं। अच्छे संसाधन और शैक्षिक उन्नति के आपसी संबंधों को बताइए, यानी explain the relationship between good resources and academic progress. Question number छः जो है और आखिरी क्वेश्चन है इस सेक्शन का, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में सामाजिक न्याय के निर्देशक निदेशक सिद्धांत वर्णित है, लिखे तथा व्याख्या करें। In which article of the constitution of India is the directive principle of social justice described, write and explain. यानी कि अगर आप इस सवाल का जवाब देना चाहते हैं तो दे सकते हैं, नहीं तो शिक्षकों के प्रशिक्षण को लेकर विभिन्न शैक्षिक नीतियों में क्या कहा गया है उसका विश्लेषण कीजिए। यानी analyse what has been said in various educational policies regarding the training of teachers. चलिए अब हम सेक्शन बी की बात करते हैं। इसके भी इसमें जो है कुल पाँच सवाल है, जिसमें से चार का आंसर देना है आपको और आंसर जो है 200 से 250 शब्दों में देना है। तो हर क्वेश्चन के साथ यहाँ पे भी आपको ऑप्शन मिलेंगे, दो में, यानी कि और वाला सवाल बनाए या आप मेन सवाल बनाए। तो पहला क्वेश्चन है, अभिवंचित वर्ग के बच्चों की सामाजिक आर्थिक स्थिति को विद्यालयों द्वारा किस प्रकार उन्नत किया जा सकता है, स्पष्ट करें। How can the socio economic status of the children of the disadvantaged class be improved by the school, clarify. या फिर आप इस सवाल का जवाब दे सकते हैं कि आप मानते हैं कि भारतीय वर्तमान भारतीय समाज की दशाएँ एवं समतामूलक समाज की स्थापना की दिशा में है, अपने उत्तर के पक्ष में पर्याप्त तर्क दे। Do you believe that the condition of the present Indian society is in the direction of installations of an equalitarian society? Give sufficient arguments in favour of your answer. अगला सवाल है, वर्तमान में प्रचलित शैक्षिक नीतियों के प्रभावों की चर्चा करें। Discuss the effect of educational policies currently in trends, यानी कि जो अभी चल रहा है एजुकेशनल पॉलिसी उसके बारे में बताना है। क्वेश्चन नंबर नौ है, शिक्षक स्थानीय समुदाय के साथ मिलकर किस प्रकार से वहाँ की समस्याओं को मददगार हो सकता है, यानी कि how can the teacher work together with the local community to overcome problems there. जो भी प्रॉब्लम किसी समुदाय में है उसको शिक्षक किस तरह से लोगों के साथ मिलकर के सॉल्व कर सकता है। अगला सवाल है, क्या विद्यालय में सामाजिक एवं सांस्कृतिक उत्सवों के आयोजन की व्यवस्था होनी चाहिए? तो इसकी व्यवस्था आप कैसे करेंगे, विस्तार से लिखें। Should there be a system of organizing social and cultural festival in a school? If yes, how will you arrange it? Write in details. या सबसे लास्ट जो है इलेवन नंबर क्वेश्चन जो है, यानी सेक्शन बी का जो चौथा सवाल है, पांचवा सवाल है, वो इस प्रकार है कि निम्नलिखित में से किन्हीं दो पर क्या करना है, आपको टिप्पणी लिखनी है, शॉर्ट नोट्स लिखना है। तो पहला दिया हुआ है सामाजिक न्याय यानी सोशल जस्टिस, दूसरा है विद्यालय शिक्षा में असमानता यानी इनइक्वलिटी इन स्कूल एजुकेशन, गुणवत्ता शिक्षा यानी क्वालिटी एजुकेशन के बारे में भी लिख सकते हैं, या फिर गुणवत्ता संरक्षण हेतु कार्यक्रम, प्रोग्राम फॉर क्वालिटी मेंटेनेंस। तो इस तरह से आप इन सवालों के जवाब दे सकते हैं और अच्छे मार्क्स ले सकते हैं।